नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। तो बच्चों, हमने पिछले अध्याय में विविधता के बारे में जाना। आज हम लोग आप विविधता के आधार पे ही यह जानेंगे कि ये जो विविधता हमारे देश में है वो कई तरह की है, या तो जाति में है, या तो धर्म में है, या रहन सहन में है। तो आज हम लोग बात करेंगे कि जो भी हमारे देश में लोग हैं वो अपना जीवन यापन कैसे करते हैं। ठीक है, तो हम लोग आज बात करेंगे ग्रामीण परिवेश की, क्योंकि हमारा देश जो है वहाँ छः लाख गांव है। तो हम लोग आज गांव की बात करेंगे कि गांव में रहने वाले लोग किस प्रकार से अपना जीवन यापन करते हैं, क्या उन्हें और लोगों की तरह भी समान अवसर प्राप्त होते हैं, क्या उन्हें कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो चलिए इस पे हम लोग आज बातचीत करते हैं। तो बच्चों, मुझे ये बताइए कि आप अपने आसपास जो लोग हैं उन्हें काम करते हुए देखते हैं। कोई दूध बेच रहा होता है तो कोई पशुपालन कर रहा होता है, मवेशी को पालता है। तो ये जो आसपास में लोग हैं जो ग्रामीण परिवेश से आते हैं, ये अपने आजीविका चलाने के लिए कई प्रकार के काम करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खेती पर निर्भर कर रहते हैं, अर्थात जो लोग खेती से ही अपना धन उपार्जन करके अपनी आजीविका चलाते हैं। लेकिन इनके साथ कठिनाइयाँ ये होती है कि जब भी बुआई और कटाई का समय आता है तभी इन्हें रोजगार मिलता है। वहीं दूसरी ओर हम देखें तो कुछ लोग ऐसे भी हैं हमारे ग्रामीण क्षेत्र में जो कि खेती के अलावा और भी कार्य में संलग्न रहते हैं, जैसे मधुमक्खी पालन, मवेशी पालन। आ, तो ये लोग जो हैं वो मवेशियों को पालते हैं और उनके जो भी दूध होते हैं उससे बहुत तरह के खाद्य पदार्थ बना करके उसको भी बेच करके धन उपार्जन करते हैं। तो बच्चों, हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से हमारे आसपास जो भी ग्रामीण परिवेश में रहने वाले लोग हैं वो तरह-तरह के कार्य करके अपने आजीविका को चलाते हैं। तो चलिए मैं आपके सामने कुछ ऐसे ही गांव के लोगों की कहानियां साझा करूंगी जिनसे हमें ये पता चलेगा कि ये लोग कैसे अपनी आजीविका चलाने के लिए कार्य करते हैं और इन्हें किन-किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो चलिए सबसे पहले मैं एक कहानी आपके सामने लेकर के आ रही हूँ। यह कहानी है ललन की।
ललन एक मध्यम किसान है। मध्यम किसान से तात्पर्य यह है कि जिस किसान के पास पाँच एकड़ तक ज़मीन होती है, जो अपने ज़मीन का मालिक होता है, वैसे किसानों को मध्यम किसान कहते हैं। ये किसान जो होते हैं वो अपनी ही ज़मीन पर खेती करते हैं और उससे धन उपार्जन करते हैं। तो चलिए आइए हम जानते हैं कि ये अपनी आजीविका चलाने के लिए किस प्रकार से कार्य कर रहे हैं। एक दिन हम सुकुलपुरा गांव गए। राजपुर की तरह सुकुलपुरा भी मैदानी गांव है, लेकिन यहाँ के गांव में अधिकतर नहरों से सिंचाई होती है। जब सुकुलपुरा पहुँचे तो गेहूं की कटाई का मौसम शुरू हो चुका था। हमें देखते ही ललन प्रसन्न होकर बोला, आओ पानी पियो। काफ़ी दिन बाद इधर आना हुआ। ललन से हमारी अच्छी पहचान थी। हम उसके खेत की ओर चल दिए। खेत की भेड़ पर चलते हुए हमने खेत में लगे फसलों को भी देख रहे थे। गेहूं के साथ ही अन्य फसल भी घने और अच्छे लग रहे थे। ललन ने बताया कि इस बार अच्छी फसल की उम्मीद है। फसल के लिए इस बार समय पर खाद बीज के लिए पैसे का प्रबंध हो गया था। पैसा केसीसी किसान क्रेडिट कार्ड के माध्यम से मिल गया था। किसान क्रेडिट कार्ड सरकार द्वारा चलाई जा रही योजना है जिसका लाभ किसान लेते हैं। इसके अंतर्गत किसान पैसे संबंधी जो भी क्रेडिट होता है यानी उधार होता है वो इस योजना में लेते हैं और उस उधार को फिर चुका करके फिर दोबारा फसल संबंधी या फिर कीटनाशक संबंधी जो भी सामग्री उन्हें खरीदनी होती है उसके लिए धन प्राप्त करते हैं। तो पैसा केसीसी किसान क्रेडिट कार्ड के माध्यम से मिल गया था और बारिश व नहर से सिंचाई भी समय पर हो गई थी। दवा कीटनाशक के प्रयोग के कारण फसल घनी व अच्छी हुई है। ललन के पास पाँच एकड़ ज़मीन है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो मध्यम किसान होते हैं उनके पास पाँच एकड़ ज़मीन होती है और वो अपने ज़मीन के मालिक होते हैं। वह साल में दो फसलों को उपजाता है। बरसात के समय धान एवं ठंड में गेहूं, चने व दलहनी फसलें उपजाता है। तो बच्चों, जो भी फसल उपजाए जाते हैं खेतों में, जो भी खेती होती है वो मौसम के अनुसार होता है। ऐसा नहीं है कि हम अगर चाहें तो बरसात में दलहन की खेती कर देंगे, नहीं, मौसम के अनुरूप ही हर प्रकार की खेती की जाती है, चाहे वो दलहन की हो चाहे वो गेहूं की हो, ठीक है ना। तो ये हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो भी खेती होती है वो मौसम के अनुरूप ही होती है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि ललन साल में दो फसलों को उपजाता है।
एक फसल वो बरसात के समय उपजाता है और एक फसल वो ठंड के समय। तो बच्चों, बरसात के समय कौन सी फसल हो गई? धान। और ठंड के समय गेहूं, चना और दलहन की फसलें हो जाती हैं। सिंचाई और रासायनिक खाद से उपज काफ़ी बढ़ गई है। ललन, उसकी पत्नी और तीन बच्चे खेत पर काम कर रहे थे। उनके अलावा कुछ मजदूर भी थे। ललन पानी पिलाने के बाद पूछा, कहिए आज कैसे आना हुआ? हमने कहा, हम वैसे तो मिलने आए थे, आपका काम कैसा चल रहा है? ललन बोला, अभी तो कटाई ही पूरी नहीं हुई है। कटनी के बाद थ्रेसर मशीन से किराए पर दवनी करानी पड़ेगी। दवनी का मतलब हो गया कि जो भी धान गेहूं जो पूर्ण रूप से हमारे पास पहुंचता है तो उसके पहले उसकी थसनी कराई जाती है। यानी कि सिर्फ खेत से हम धान को ऐसे ही उखाड़ करके बाज़ार में नहीं लाते, उसके पहले उसको पॉलिश करना, उसको साफ़ करना और तब जा कर के वो हमारे पास पहुंचता है। तो ये सारी क्रियाओं के बाद ही हमें वो सामग्री प्राप्त होती है। तो ललन यहाँ कहता है कि कटनी के बाद थ्रेसर मशीन से किराए पर दवनी करानी पड़ेगी। मजदूरों की कमी के कारण काम समय पर नहीं हो रहा है और बेचने भी तुरंत जाना है। बुआई, निराई, गुड़ाई के समय ललन जैसे मध्यम किसानों को मजदूरों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, परंतु कटाई के समय वह कुछ मजदूरों की मदद लेता है। कटाई के समय मजदूरी भी बढ़ जाती है, जिससे उसके जैसे किसान को ज़रूरत से कम आदमी से काम चलाना पड़ता है। खेती के साथ वो मुर्गी फार्म भी चलाता है, जिससे होने वाली आय से दैनिक खर्चा को पूरा करने का प्रयास करता है। तो बच्चों, हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो ललन है वो किस प्रकार से अपनी आजीविका चलाने के लिए खेती पे आश्रित है। वह साल में दो बार फसलों को उपजाता है, उसके बाद बाकी के मौसम में वो खाली नहीं बैठता है, वो उसके लिए दुग्ध उत्पादन, उससे बनी सामग्रियों को भी बेचता है ताकि आय के स्रोत उसे मिले, ताकि वो धन अर्जन कर सके। क्योंकि सिर्फ अगर बरसात में और ठंड में, जैसा कि उसने बताया कि वो बस दो ही मौसम में खेती करता है, तो बस इन दो मौसमों में खेती करने के उपरांत जो उसे राशि मिलेगी उससे वो साल भर अपने परिवार का भरण पोषण नहीं कर पाएगा। इसलिए वो कृषि कार्य के अलावा भी अन्य कार्य जैसे पशुपालन, दुग्ध उत्पादक पदार्थ, ये सब चीज़ें भी करता है ताकि वो अपने परिवार का भरण पोषण कर सके। यहाँ हमने देखा कि किस प्रकार से ललन आ, सरकार द्वारा जो चलाई जा रही किसान क्रेडिट योजना है उसका भी लाभ उठा रहा है और उसके अंतर्गत वो सारी सामग्रियाँ ले करके खेती के कार्यों को करता है। तो हम यहाँ ये भी देखते हैं कि एक किसान, एक मध्यम किसान किस प्रकार से अपनी आजीविका को चलाने के लिए समस्याओं का सामना कर रहा है और उन समस्याओं का समाधान भी करता है। इसके लिए उसने बैंक से ऋण लिया। आइए जानते हैं कि उसने बैंक के ऋण को कैसे चुकाया। ललन को बैंक का कर्ज चुकाने के लिए फसल जल्दी बेचना है, क्योंकि कर्ज नहीं लौटाने पे पुनः कर्ज मिलने में परेशानी होगी। ललन जैसे लोगों को थोड़ी सी ज़मीन होती है, इसमें उनके परिवार का गुजारा हो जाता है। उन्हें किसी के यहाँ मजदूरी नहीं करनी पड़ती है, परंतु उनके पास इतने पैसे भी नहीं होते कि खाद, बीज, कीटनाशक आदि समय पर खरीद सके। हमने ललन से जाने के लिए आज्ञा मांगी, क्योंकि हमें वहाँ गांव के और लोगों से भी मिलना था। तो बच्चों, यहाँ हम देख रहे थे कि किस प्रकार से ग्रामीण परिवेश में रहने वाले लोग कार्य करते हैं। यहाँ हम ललन की कहानी से रूबरू हो रहे थे। तो ललन किस प्रकार से अपने खेतों के लिए बीज, खाद के लिए सरकार की योजना जो किसान क्रेडिट है उसके अंतर्गत ऋण लेता है और फिर उसे चुकाने के लिए भी बहुत तत्पर रहता है, क्योंकि अगर वो उसे नहीं चुकाएगा तो उसे पुनः फिर से अगले साल बरसात के मौसम और ठंड के मौसम में फसल उपजाने के लिए ऋण नहीं मिल पाएगा, क्योंकि उसके पास जितनी ज़मीन है उससे वो अपने परिवार का गुजारा तो कर लेता है, लेकिन बीज, कीटनाशक ये सब सामग्री खरीदने के लिए उसके पास उतने अत्यधिक पैसे नहीं हैं। तो हम देख रहे हैं कि एक मध्यम किसान किस प्रकार से समस्याओं से जूझते हुए अपने परिवार के आजीविका चलाने के लिए कितने साहसिक कदम ले रहा है, वो कितने प्रयत्न कर रहा है कि उसके घर के लोगों का भरण पोषण हो सके। तो बच्चों, इसी कहानी के साथ हम एक और कहानी की ओर जुड़ेंगे जो कि सुकुलपुरा गांव की ही है। यह एक सीमांत किसान की कहानी है। सीमांत किसान वो किसान होते हैं जिनके पास मध्यम किसान से कम ज़मीन होती है, अर्थात एक एकड़ के लगभग होती है। कृपा शंकर एक सीमांत किसान है। यह ललन के घर के पास में ही रहता है, अतः यह हमें रास्ते में ही मिल गया। वह अपनी फसल बेचकर लौट रहा था, हमें वो अपने घर ले गया। हमने कृपा शंकर से पूछा, आपने अपनी फसल इतनी जल्दी क्यों बेच दी? कोई बात थी क्या? अभी तो बाजार भी सस्ता है, अभी बेचने पर दाम कम मिला होगा। दूर से सीमांत किसान कृपा शंकर कुछ देर चुप रहा, फिर गहरी सांस लेते हुए बोला, मुझे नगद पैसों की ज़रूरत है। खेती से साल भर का खर्च नहीं चल पाता। घरेलू खर्च के लिए कर्ज लिया था, उसको देना है, साथ ही अन्य कर्ज भी चुकाना है। कृपा शंकर के पास एक एकड़ ज़मीन है, उसके पास खेती करने के लिए आधुनिक उपकरण नहीं है।
उसे अपनी एक एकड़ ज़मीन जोतने के लिए खाद, बीज, दवा सब कुछ उधार लेना पड़ता है। नहरों से सिंचाई तथा समय पर बारिश होने के कारण वो दो फसल उपजाता है, पर उधार चुकाने के लिए वो अपनी फसल जल्दी बेच देता है। पैसे की कमी के कारण वह भाव बढ़ने का इंतज़ार नहीं कर सकता। खेतों से गुजरते हुए हमने पूछा, इस साल तुम्हारी फसल कैसी हुई है? कृपा शंकर ने कहा, इस साल फसल कम हुई है क्योंकि जितने पैसे चाहिए थे उतने का कर्ज नहीं मिल पाया है। मेरे एक एकड़ ज़मीन में केवल चार क्विंटल ही गेहूं हुआ है। कृपा शंकर जैसे छोटे सीमांत किसानों को आसानी से कर्ज नहीं मिल पाता है। तो बच्चों, हमने पहले मध्यम किसान के बारे में जाना, फिर अब सीमांत किसान। तो हमने देखा कि मध्यम किसान जो था उसे क्रेडिट कार्ड के तहत ऋण मिला, लेकिन सीमांत किसान को ये योजना के तहत ऋण नहीं मिल पाता है। कारण यह है कि सीमांत किसान जो होते हैं वो उनकी जो खेती के बाद जो आय होती है वो उतनी नहीं होती है कि वो ऋण को चुका सके, इसलिए ऐसे, ऐसे किसानों को जल्दी सरकार ऋण नहीं दे पाती है। ये ऐसे लोग जो सीमांत किसान होते हैं वो किसी गांव के ही किसी ऐसे व्यक्ति जो कि ऋण देते हो उनसे जा कर के, या साहूकार हो उनसे ऋण लेते हैं और अपनी खेती के कार्यों को करते हैं, जैसे बीज खरीदने के लिए या फिर कीटनाशक के लिए, तो उन छोटे-छोटे साहूकारों से वो ऋण लेते हैं। इन साहूकारों से जो ऋण मिलता है उसका जो सूद होता है यानी उसका जो ब्याज होता है वो बहुत ही ऊंचा होता है। यानी कि अगर उन्होंने एक हज़ार लिया है तो आप समझ लो कि उन्हें पंद्रह सौ रुपये उन्हें लौटाना होगा। तो ये जो उन्हें ऋण के बाद की जो राशि लौटानी होती है वो बहुत ही ज़्यादा महंगी पड़ती है उन्हें। इसलिए वो चाहते हैं कि हम समय सीमा के अंदर ही जो भी हमने ऋण लिया है उसे चुका दें। इसी प्रकार सीमांत किसान जो कृपा शंकर है उसने साहूकारों से पैसा लिया था और उसे वो जल्द से जल्द चुकाना चाह रहा था ताकि वो अगले फिर खेती के लिए पैसे ले सके और अपने घर कर घर के खर्च को चला सके, क्योंकि घर खर्च के लिए भी उसने कर्ज लिया था। तो हम यहाँ देखते हैं कि ग्रामीण जीवन यापन इतना आसान नहीं है। गांव के लोग अपनी आजीविका चलाने के लिए बहुत ही मेहनत करते हैं। एक और कहानी की ओर मैं लेके चलूँगी, यह भी सुकुलपुरा गांव की ही कहानी है। यह एक कृषक मजदूर की कहानी है।
संतोष, जो एक कृषक मजदूर है, सुकुलपुरा के सभी मजदूर काम में लगे हुए थे। हम एक खेत पे पहुँचे जहाँ गेहूं की कटाई चल रही थी। गेहूं के कटाई के समय अधिक मजदूरों की आवश्यकता होती है। कटाई तुरंत नहीं होने पर गेहूं टूटकर खेतों में गिरने का डर लगा रहता है। वहां हमने देखा कि संतोष और उसके जैसे अन्य मजदूर जमीन पर बैठकर भोजन कर रहे थे। संतोष जैसे मजदूर परिवार जिनके पास बिल्कुल ज़मीन नहीं होती है, कृषक मजदूर कहलाते हैं। तो बच्चे, हमने देखा कि जो मध्यम किसान थे उनके पास पाँच एकड़ ज़मीन थी, जो सीमांत किसान थे उनके पास एक एकड़ ज़मीन थे, और जो कृषक मजदूर होते हैं उनके पास ज़मीन नहीं होती है, वो दूसरों के ज़मीन पर जाकर खेती करते हैं। ये अपने खेतों से नहीं बल्कि पूरी तरह दूसरे के खेतों पर जीवन यापन करते हैं। हमने संतोष से काम के बारे में पूछा कि अब सिंचाई और फसल की अच्छी स्थिति से काम मिल जाता होगा। संतोष ने निराशाजनक भाव से कहा, फसलों की कटाई के समय काम आसानी से मिल जाता है, परंतु साल के बाकी दिनों में हमें मजदूरी कहाँ मिल पाती है। हाँ, बुआई और कटनी के समय अधिक काम मिलता है और बाद में नहीं के बराबर। गांव में मजदूरी नहीं मिलने पर संतोष, उसकी पत्नी और बच्चों के साथ पास के शहर में मिट्टी ढोने, बालू ढोने तथा निर्माणाधीन मकानों में मजदूरी का काम करते हैं। संतोष की पत्नी दूसरों के घरों में भी काम करती है। वे लोग गाय तथा भैंस को भी पालते हैं। पिछले वर्ष उसका लड़का जब बीमार हो गया था तो शहर में चिकित्सा कराने के लिए उसने कर्ज लिया था। कर्ज चुकाने के लिए उसने अपनी भैंस को बेच दिया था। कुछ परिवारों को काम नहीं मिलने के कारण दूसरे प्रांतों में जाना पड़ता है। ग्रामीण परिवारों में बहुत कृषक मजदूर ऐसे हैं जो थोड़ा पैसा कमाते हैं, उसमें उनका गुजारा नहीं होता। इस कारण वे गैर कृषि कार्य, टोकरी बनाना, मिट्टी के बर्तन, ईंट, झाड़ू, सूप, पंखा, चटाई आदि कर अपना जीवन यापन करते हैं। तो बच्चों, हमने यहाँ सुकलपुरा गांव के ग्रामीण परिवेश में जो लोग थे, जिनकी जो अपनी आजीविका चलाने के लिए किस प्रकार से वो खेती कर रहे थे, खेती से संबंधित जो भी समस्याएं आ रही थी उनका निवारण करके अपने परिवार के पालन पोषण के लिए प्रयत्नशील दिखे। तो हम इस प्रकार देखते हैं कि गांव के लोगों का जीवन इतना आसान नहीं है जितना हमें दिखता है। हमें पैकेट में चावल, गेहूं ये सब मिल जाता है, लेकिन हमने कभी सोचा है कि इसे उत्पादन करने में उन्हें कितनी कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। या हम ललन की कहानी को देखें, कृपा शंकर की कहानी को देखें या फिर संतोष की कहानी को देखें, सभी की कहानियाँ कुछ ना कुछ कहती हैं कि उन वो अपने जीवन से संघर्ष करते हुए जो भी है खेती के कार्यों को करते हैं, हमारे लिए धान उपजाते हैं, हमारे लिए गेहूं उपजाते हैं। तो हम इस प्रकार से देखते हैं कि ग्रामीण जीवन यापन इतना आसान नहीं है, उन्हें अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। उसी प्रकार आगे चलते हैं हम तो जितने भी किसान हैं वो साल में मौसम के अनुसार ही खेती के कार्यों को करते हैं। मौसम के अनुसार जो भी फसल होता है उसका उत्पादन करते हैं। लेकिन कुछ मज़दूर ऐसे होते हैं, कुछ गांव के लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास खुद की ज़मीन नहीं होती है, तो वैसे लोग ज़्यादातर गैर कृषि कार्यों में संलग्न रहते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं गैर कृषि कार्य जिसमें हस्तशिल्प है, लोहार का काम है, बढ़ईगिरी है। यहाँ हम देख रहे हैं कि गांव के लोग किस प्रकार से हस्तशिल्प के कला में दक्ष हैं, जैसे बुनाई, कढ़ाई, सिलाई, ये सब कार्यों को भी लोग अपने जीविकोपार्जन के लिए करते हैं। वहीं हम दूसरी ओर चित्र में देखते हैं कि एक लोहार लोहा के सामग्रियों को बना रहा है, ये भी गैर कृषि कार्य के अंतर्गत आता है। वहीं एक और तस्वीर आपके साथ मैंने साझा की है जो कि बढ़ई की है। यहाँ लकड़ियों की वस्तुएं बनाना, कुर्सी, टेबल, लकड़ियों से जो भी सामग्री बनती है उसके कार्य में आपको संलग्न दिख रहे हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो सिर्फ कृषि कार्य ही नहीं बल्कि गैर कृषि कार्य भी करते हैं। गांव से हम समझते हैं कि अच्छा गांव यानी गांव में तो सिर्फ खेती होती है, नहीं बच्चों, गांव में खेती के अलावा भी और भी कार्य होते हैं। पशुपालन, हस्तशिल्प हो गया आपका, फिर लोहारी लोहार का काम हो गया, बढ़ईगिरी का काम, ये गैर कृषि कार्य है लेकिन गांव के लोग ही ज़्यादातर इसको करते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो शहरी जीवन है और ग्रामीण जीवन, तो शहरी जीवन की तुलना में ग्रामीण जीवन बहुत ही कठिनाइयों का सामना करता है। हम शहरों में देखते हैं कि बहुत बहुत तकनीकी है, बहुत सारी सुविधाएं, ये सुविधाएं शायद अभी तक उतनी अच्छे से हमारे गांव में नहीं पहुंच पाई है जिसका कि लाभ हर किसान, हर मज़दूर उठा सके। तो इस प्रकार से हम आज के पाठ में हम ग्रामीण जीवन यापन के बारे में जाने हैं। अगले पाठ में हम शहरी जीवन के बारे में जानेंगे। तो आशा करती हूँ कि कुछ सवालों के साथ आप अगले पाठ में मेरे साथ जुड़ेंगे। धन्यवाद।